दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Yogesh E-learning यूट्यूब चैनल पर। आज का ये पूरा वीडियो सिर्फ यूपी टीजीटी और पीजीटी के छात्रों के लिए ही होने वाला है, जिसमें हम कई अहम बिंदुओं को लेकर के बात करने वाले हैं, जैसे कि पचास हजार जो पद हैं ये रिक्त हैं, नई भर्ती होगी या सीट वृद्धि होगी, यूपी टीजीटी और पीजीटी की परीक्षा कब होगी, नए आयोग का गठन संबंधी महत्वपूर्ण जानकारियों को कवर करने वाले हैं। तो जो भी छात्र चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं सही और सटीक इन्फॉर्मेशन सबसे पहले पाने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले अगर हम तदर्थ शिक्षकों को लेकर के इस पत्र की बात करें, जिसको लेकर के लंबे समय तक युवा मंच ने लड़ाई भी लड़ी थी, लेकिन अब इसको लेकर के कहीं ना कहीं समाधान हो चुका है। तो आइए इस पत्र को यहाँ पर समझते हैं, जो कि आपको गोंडा जिले के यहाँ पर जो है मैनेजर की ओर से देखने को मिल रहा है। और गोंडा जिले के मैनेजर के द्वारा जिला विद्यालय निरीक्षक गोंडा को ये जानकारी सौंपी जा रही है। इसके पहले अगर मैं आपको कुछ डाटा बताऊं तो देखिए सत्ताईस हजार पद तो ऑलरेडी चयन बोर्ड के पास पहले भी थे। इसके पहले दो हज़ार इक्कीस की जो भर्ती आई हुई थी यूपी टीजीटी और पीजीटी की लगभग जो है पंद्रह हजार के आसपास, जिसमें बारह हजार टीजीटी के और जो है ढाई सॉरी ढाई हजार के आसपास यहाँ पर या तीन हजार के आसपास पीजीटी के पद थे। तो जब ये भर्ती आनी थी उस समय चयन बोर्ड को लगभग तिरालीस हजार पदों का अधियाचन मिला था, लेकिन पंद्रह हजार पर विज्ञापन आया था और बाईस हजार पदों की जानकारी उस समय भी सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा यहां पर दी गई थी कि बाईस हजार यहां पर जो पद हैं ये सिर्फ और सिर्फ जो है तदर्थ शिक्षकों के रिक्त हैं, है ना। लेकिन फिर भी लगातार जो है उस समय अगर हम बात करें तो यहाँ पर पचास हजार के आसपास यूपी टीजीटी और पीजीटी की यहाँ पर जो है रिक्तियां थी, लेकिन फिर भी जब साल दो हज़ार बाईस का विज्ञापन आया तो मात्र चार हजार यानी कि इकतालीस सौ तिरसठ पदों पर। और इसी मुद्दे को लेकर के काफी ज्यादा विरोध प्रदर्शन भी देखने को मिला था कि आखिरकार सीटों में वृद्धि क्यों नहीं की जा रही है जब चयन बोर्ड के पास ऑलरेडी जो है रिक्तियां मौजूद हैं, लेकिन फिर भी नए आयोग का हवाला देते हुए इसमें कुछ भी नहीं किया जा सका। ना ही यहां पर पोर्टल खोल करके इनकी सीटों में वृद्धि की गई और ना ही उसी समय परीक्षा का आयोजन करवाया जा सका। अब यहां पर अगर हम इस लेटर के माध्यम से कुछ जानकारियों को यहां पर समझें तो देखिए ये जो पत्र है ये सिर्फ एक विद्यालय के मैनेजर की ओर से डीआईओ को जानकारी दी गई है और ऐसे बहुत सारे विद्यालय हैं। इस समय उत्तर प्रदेश में बात करें तो पैंतालीस सौ बीस के आसपास यहाँ पर अशासकीय सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालय है। अगर हम इस विद्यालय की बात करें तो इसमें अठारह मात्र जो है ये जो है तदर्थ शिक्षक मौजूद हैं, जिसमें पांच यहाँ पर पीजीटी के और ग्यारह यहाँ पर टीजीटी के। अब आप इससे अंदाजा लगा सकते हैं कि अगर एक एक विद्यालय में लगभग अठारह के आसपास संख्या इन्हीं की है तो इसमें आयोग से यहाँ पर जो है चयनित यहाँ पर जो शिक्षक हैं उनकी संख्या एक, दो या दो चार ही होगी।
और इसी हिसाब से अगर हम बात करें तो यहाँ पर लगभग बयालीस से, सॉरी बयालीस नहीं, बाईस से पच्चीस हजार के आसपास रिक्तियां सिर्फ और सिर्फ उत्तर प्रदेश में तदर्थ शिक्षकों की होंगी, जिसकी जानकारी बाईस हजार की जानकारी जो है सुप्रीम कोर्ट ने दी थी। लेकिन फिर भी यहाँ पर अगर हम बात करें विज्ञापन की, तो विज्ञापन पहले तो आता नहीं, आता है तो मात्र ऊंट के मुंह में जीरे की भांति ही, जबकि इस समय भी पचास हजार के आसपास यहाँ पर जो पद हैं ये रिक्त हैं। अब इसके बाद अगर हम आ जाते हैं नए आयोग की तरफ, चूंकि करना धरना सब कुछ अब नए आयोग को ही है, चयन बोर्ड को कुछ भी अब नहीं करना है। तो इस नए आयोग को लेकर के सबसे पहले एक अच्छी जानकारी निकल कर आ रही है कि ये पूर्ण रूप से अधिनियम जो है ये बन चुका है। अभी हाल ही में शिक्षक दिवस पर इस पर महामहिम राज्यपाल महोदय की मोहर लग चुकी है, तो ये एक अच्छी खबर है। लेकिन फिर भी इसके गठन में अभी भी वक्त लगने वाला है, चूंकि अभी तक इसके हेडक्वार्टर का समाधान नहीं हुआ है कि इसका कहां पर मुख्यालय होगा, चयन बोर्ड की बिल्डिंग में होगा या फिर यूपीएचईएससी की बिल्डिंग में होगा। इसके बाद इसमें नियुक्तियां भी करनी होगी, तो इन सभी चीजों में अभी इसमें ढाई से तीन माह का समय लग जाएगा। और जब नया आयोग गठित हो जाएगा तो उसके बाद सबसे पहले यूपी टेट होगा, क्योंकि यूपी टेट को लेकर के जो है तीन जनवरी 2023 को भी सीएम योगी ने कहा था कि ये जो है ध्यान रखना होगा कि यूपी टेट समय से हो। तो यूपी टेट तो वैसे भी समय से अब नहीं हो पाएगा, लेकिन फिर भी सबसे पहले यूपी टेट ही होगा। तो इसलिए यूपी टीजीटी और पीजीटी की परीक्षा साल 2023 में बिल्कुल भी संभावित नहीं है। ये चीज आप ध्यान में रख करके अपनी तैयारी करें। ठीक है दोस्तों, आज का वीडियो यहीं तक। बहुत बहुत धन्यवाद।